Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल सभी स्टूडेंट्स को मेरी तरफ से हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। जो जहां भी हैं वहीं पर इसको सेलिब्रेट करें। और दोस्तों सेकेंडली मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा, जिस स्टूडेंट ने Telegram channel को अभी ज्वाइन नहीं किया है, सबसे पहले आप टेलीग्राम एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए, फिर उसके बाद आप सर्च करेंगे Bio Book Tag, तो वहीं पर आपको चैनल मिल जाएगा और वहाँ पर उसे ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर दोस्तों आपको पीडीएफ नोट्स वगैरह मिल जाएंगे। तो जिस स्टूडेंट ने अभी तक इस चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो सबसे पहले आप Telegram channel को ज्वाइन कीजिए। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे एम्फियोक्सिस के एक्सक्रीटरी सिस्टम के बारे में। देखिए, ये टॉपिक आता है BSc second year Zoology का फर्स्ट सेमेस्टर कॉर्डेटा, और इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारे videos अपलोड कर चुका हूं। आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा, या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा, जैसे ही आप उस लिंक पर प्रेस करेंगे आप उस प्लेलिस्ट तक पहुँच जाएंगे। एम्फियोक्सिस से रिलेटेड और भी मैं कई सारी videos अपलोड कर चुका हूं, जैसे कि इसकी एक्सटर्नल इंटरनल मॉर्फोलॉजी के बारे में, इसके हैबिट एंड हैबिटेट से रिलेटेड, यानी कि इसकी कंप्लीट बॉडी स्ट्रक्चर के ऊपर एक सेपरेट वीडियो मैंने बनाया है। और इसके अलावा हमने इसके skeletal system, digestive system, blood vascular system, इन सभी कुछ फिजियोलॉजिकल सिस्टम को कंप्लीट कर दिया है। आज की इस वीडियो के अंदर हमारा टॉपिक है excretory सिस्टम ऑफ एम्फियोक्सिस, जिसको हम डिटेल में स्टडी करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं।
हेडिंग डाल लीजिए एक्सक्रीटरी सिस्टम ऑफ एम्फियोक्सिस। आज हम पढ़ेंगे एम्फियोक्सिस के एक्सक्रीटरी सिस्टम के बारे में। So before understanding the excretory system of amphioxus we should know that what is actually excretory system and what is the function of excretory system. हमें ये समझना पड़ेगा कि आखिर एक्सक्रीटरी सिस्टम क्या है। तो आइए इसको समझते हैं। दोस्तों हम जितने भी एनिमल्स होते हैं या जितने भी स्पीसीज हैं इस, इस अर्थ पर या इस दुनिया में, वो सब के सब अपनी लाइफ को चलाने के लिए खाना खाते हैं। लेकिन क्या आपने ये ऑब्जर्व किया कि वो सभी खाना जो भी हम खाते हैं खाना, वो सब क्या सभी खाना वो हमारी बॉडी एक्सेप्ट कर लेती है? नहीं, हमारी बॉडी उनमें से मेन मेन जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, फूड पार्टिकल्स होते हैं, जो एनर्जी देते हैं बॉडी को, उसको एक्सेप्ट कर लेती है। बाकी को जो वेस्ट मटेरियल होता है, जो बॉडी के लिए हार्मफुल होता है, उसको बाहर निकाल दिया जाता है। तो दोस्तों जिस सिस्टम के थ्रू, बॉडी के जिस सिस्टम के थ्रू उस वेस्ट मटेरियल को बाहर निकाला जाता है, उसी को कहा जाता है एक्सक्रीटरी सिस्टम। तो एक्सक्रीटरी सिस्टम क्या करता है, किसी भी एनिमल्स की बॉडी के अंदर जो वेस्ट मटेरियल होता है, जैसे यूरिन के अंदर हम अमोनिया को देखते हैं या यूरिक एसिड्स को दे, देखते हैं, जो उसकी बॉडी के लिए या किसी भी एनिमल की बॉडी के लिए हार्मफुल होता है, उसको बाहर निकाल दिया जाता है। जैसे फीसिस वगैरह होती है, हम सेलुलोज को पाच सेलुलोज का डाइजेस्ट नहीं कर पाते, तो इसलिए वो जो है फीसिस के थ्रू जो है बाहर निकल जाता है। तो इस तरीके से एक्सक्रीटरी सिस्टम का फंक्शन होता है कि हमारे बॉडी से वेस्ट मटेरियल को बाहर निकालना। अब दूसरा पॉइंट ये कि एक्सक्रीटरी सिस्टम क्या होता है। दोस्तों हमारी बॉडी के अंदर जो एक्सक्रेशंस के लिए जो ऑर्गन्स होते हैं, ठीक है, जो कि हमारे, जैसे हम फॉर एग्जांपल हमारी बॉडी से यूरिन पास करने के लिए, अ, मेल्स के अंदर या फीमेल्स के अंदर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के ऑर्गन्स होते हैं, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट एनिमल्स के अंदर। तो इसी तरीके से वो जो सभी ऑर्गन्स होते हैं, जितने भी ऑर्गन्स हमारी बॉडी के अंदर एक्सक्रेशन प्रोसीजर में भाग ले रहे हैं, यानी कि वेस्ट मटेरियल को बाहर निकालने में हेल्प कर रहे हैं, वो सब एक सिस्टम बनाते हैं, उसी को कहा जाता है एक्सक्रीटरी सिस्टम।
तो वही एक्सक्रीटरी सिस्टम आज हम पढ़ने वाले हैं एम्फियोक्सिस के अंदर। तो आइए स्टडी करते हैं। ये जो आप डायग्राम्स देख रहे हैं ये आपके एग्जाम पेपर में आप इसको बना सकते हैं। और सबसे पहले तो ये पूछ, ये देख लेते हैं कि आखिर एक्सक्रीटरी सिस्टम के ऊपर एग्जाम पेपर में किस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, लॉन्ग क्वेश्चन या शॉर्ट क्वेश्चन। तो जनरली मैं आपको सिंपल तरीके से बताना चाहूँगा, इस पर हमेशा शॉर्ट क्वेश्चन ही पूछा जाता है, लॉन्ग क्वेश्चन बहुत ही कम आपको देखने को मिलेगा। तो शॉर्ट क्वेश्चन कहाँ से पूछा जा सकता है, कैसे पूछा जा सकता है, दो नंबर या ढाई नंबर में according to your examination pattern. What is renal papillae आपसे पूछा जा सकता है, व्हाट इज ब्राउन फनल्स क्या होता है, या फिर व्हाट इज प्रोटोनेफ्रिडिया, या फिर हेचेक नेफ्रिडियम क्या होता है। तो इस तरीके से दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन में इन्हीं किन्हीं चार में से आपसे एक शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इसलिए आप इसको अच्छे से प्रिपेयर करें। और साथ में अगर आप डायग्राम बना देते हैं तो डायग्राम मैंने कहा सबसे बड़ी एक्सप्लेनेशन होती है। अगर आप डायग्राम बना लेते हैं तो आपकी सारी एक्सप्लेनेशन कंप्लीट हो जाती है और दो या ढाई नंबर जितना भी होता है आपको कंप्लीट मार्क्स मिलता है। तो आइए समझते हैं excretory system of amphioxus. Amphioxus के एक्सक्रीटरी सिस्टम के अंदर दोस्तों फोर ऑर्गन्स हैं, ठीक है, चार स्ट्रक्चर्स आती हैं। Number first protonephridia, number second Hatschek nephridium, number third brown funnels, number fourth renal papillae, ठीक है। ये चार आपको याद करना है अच्छे से। The excretory system of Branchiostoma, जैसा कि हम जानते हैं कि एम्फियोक्सिस को ब्रैंकियोस्टोमा के नाम से भी जानते हैं, लेंसियोलेट के नाम से भी जानते हैं। क्यों जानते हैं लेंसियोलेट के नाम से? क्योंकि इसका आगे का जो मुंह होता है दोस्तों, इसका जो माउथ होता है, या हम उसको बोलते हैं दोस्तों आगे की जो आगे की तरफ रोस्ट्रम, तो वो एक भाले के समान होता है, जैसे भाला होता है उस तरह से होता है, इसलिए उसको हम लेंसियोलेट के नाम से भी जानते हैं। So the excretory system of Branchiostoma, Amphioxus, lanceolate lacks a kidney. इनकी बॉडी के अंदर दोस्तों किडनी एब्सेंट होता है, ठीक है। जैसे कि हम लोग जानते हैं ह्यूमन बॉडी के अंदर जो किडनी प्रेजेंट होती है वो जो है हमारी एक्सक्रीटरी सिस्टम में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती है, यूरिन को बाहर निकालने में हेल्प करती है। तो इस तरीके से दोस्तों इनकी बॉडी के अंदर जो किडनी होता है वो एब्सेंट होता है, ठीक है। And is most peculiar form of the organisation of solenocytes which are comparable with those found in Platyhelminthes, annelids and mollusc. इनकी बॉडी के अंदर दोस्तों एक मोस्ट पेक्यूलियर ऑर्गेनाइजेशन सोलेनोसाइट्स पाए जाते हैं, यानी कि अभी हम देखने वाले हैं प्रोटोनेफ्रिडिया के स्ट्रक्चर में, इनमें आप देखेंगे फ्लेम सेल्स भी पाए जाते हैं जो कि कंपेरेबल होते हैं किससे, जो Non-chordates होते हैं प्लेटीहेलमिन्थीज, एनालिड्स एंड मोलस्का से, ठीक है। तो इतना हमने देख लिया। अब हम देखने वाले हैं the excretory organs of Branchiostoma include. इनके अंदर चार स्ट्रक्चर्स आती हैं, protonephridia, Hatschek nephridium, brown funnels and renal papillae, ठीक है। तो अब हमें देखना है सबसे पहले प्रोटोनेफ्रिडिया के बारे में। What is protonephridia and what is the structure and what is the function, ठीक है। शॉर्ट क्वेश्चन में ये आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। मैंने कहा इन चारों में से एक आपसे शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जा सकता है, इसलिए आप अच्छे से इसको प्रिपेयर करके जाएं।
So these are about 19 pair segmental. सबसे पहले तो देखते हैं इसकी पोजीशन क्या है, आखिर प्रोटोनेफ्रिडिया कहाँ पर होता है। दोस्तों जो फेरिंग्स वाला रीजन होता है एम्फियोक्सिस का, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये posterior region, this is the anterior region, यानी कि आगे वाला भाग, पोस्टीरियर यानी कि पीछे वाला भाग, ठीक है। ये है दोस्तों इसके अंदर ये जो देख रहे हैं ये फेरिंग्स वाला रीजन है, ये गिल स्लिट्स है और ये गिल रोड्स हैं, ये गिल बार्स हैं। तो और ये है आपका दोस्तों प्राइमरी गिल बार्स, ठीक है। ये जो आप देख रहे हैं ये सपोर्ट करने वाली स्ट्रक्चर जो कि हम स्केलेटल सिस्टम में ऑलरेडी देख चुके हैं एम्फियोक्सिस के, ये है स्केलेटल रॉड्स जो कि इसको सपोर्ट करता है और ये गिल स्लिट्स है। यहीं पर ये जो आपको, अ, मैंने यहाँ पर स्ट्रक्चर्स बनाया है, अ, ब्लू कलर में, यही स्ट्रक्चर होती है दोस्तों नेफ्रिडियम। इसको थोड़ा हमने अलग से यहाँ पर बनाया है इसका डायग्राम अच्छे से समझने के लिए। ये यहाँ पर जो डायग्राम बनाया है ये पोजीशन को दिखाने के लिए, आखिर इसकी पोजीशन क्या है, ठीक है। तो ये है दोस्तों प्रोटोनेफ्रिडिया, ठीक है। और इसी, इसी के ऊपर जो, अ, ग्रीन ग्रीन कलर में जो स्ट्रक्चर्स बनी हुई है इसको हम बोलते हैं सोलेनोसाइट्स, यानी कि फ्लेम सेल्स भी उसको बोलते हैं, ठीक है। तो ये है पोजीशन ऑफ प्रोटोनेफ्रिडिया, आखिर ये प्रोटोनेफ्रिडिया प्रेजेंट कहाँ पर होता है। फिर उसके बाद हम प्रोटोनेफ्रिडिया के स्ट्रक्चर को देखें तो इसको दो भागों में डिवाइड किया गया है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये जो ऊपर वाला जो रीजन है इसको हम बोलेंगे पोस्टीरियर हॉरिजेंटल लिम्स, यानी कि दो लिम्स में डिवाइड किया गया है। एक होता है हॉरिजेंटल लिम्स, दूसरा होता है दोस्तों वर्टिकल लिम्स, जो नीचे की तरफ। वर्टिकल लिम्स थोड़ा लंबाई में बड़ा होता है, ये एंटीरियर रीजन में, ये पोस्टीरियर रीजन में। और इसी में दोस्तों होता है एट नेफ्रिडियोपोर, जिससे एक्सक्रीटरी जो वेस्ट मटेरियल होता है उसको बाहर निकाला जाए। एक पोर होता है, एक छिद्र होता है जिस, जिसके थ्रू बॉडी के आउटसाइड यानी कि बॉडी से बाहर निकाल दिया जाए। और ये आपको देख सकते हैं साइड ब्रांचेस हैं और ये सोलेनोसाइट्स हैं, इसी के ऊपर लगी हुई हैं। और इसी का एक भाग काट करके, जैसे मैं यहाँ से इसका एक सेक्शन काटूं और उसको थोड़ा और भी डिटेल में इसका डायग्राम बनाऊं और भी जूम करके हम देखें इस, इस स्ट्रक्चर को, तो ऐसा दिखाई देगा जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब इन सोलेनोसाइट्स के अंदर न्यूक्लियस दिखाई देगा, न्यूक्लियस ऑफ सोलेनोसाइट्स। और ये जो आप देख रहे हैं ये फ्लैजेलम होगा जो कि इन्हें हेल्प करता है एक्सक्रीटरी मटेरियल को बाहर निकालने में। ये होगा डक्ट्स ऑफ सोलेनोसाइट्स, ठीक है। तो इसी के बारे में जैसा कि आपने स्ट्रक्चर को देखा इसी तरीके से आपको एक्सप्लेन भी करना है, आपको ज़्यादा कुछ नहीं लिखना। जैसा कि आप देख रहे हैं इसकी स्ट्रक्चर, जैसा कि आप फंक्शन देख रहे हैं, उसी के बेस पर आपको एक्सप्लेन करना है। तो प्रोटोनेफ्रिडिया में लिखेंगे there are about 19 pairs segmental nephridia in Branchiostoma. Branchiostoma के अंदर 90 जोड़ी 19 पेयर्स सेगमेंटल नेफ्रिडिया प्रेजेंट होती है। द नेफ्रिडिया कॉल्ड प्रोटोनेफ्रिडिया, और इसी को हम प्रोटोनेफ्रिडिया बोलते हैं, are situated on the dorsolateral wall of the pharynx. कहां पर सिचुएटेड रहता है? Dorsolateral wall of the pharynx. दोस्तों हमने जैसा कि देखा एम्फियोक्सिस की बॉडी स्ट्रक्चर को, तो ये एक ऊपर वाला जो भाग होता है इसको हम बोलते हैं डोर्सल रीजन, नीचे वाला जो भाग होता है इसको हम बोलते हैं वेंट्रल रीजन या वेंट्रल सरफेस बॉडी के, ठीक है। तो डोर्सो और लेटरल यानी कि किनारे साइड वाला, तो ये कहां पर प्रेजेंट है? Dorsolateral wall of the pharynx. Pharynx की डोर्सोलेटरल वाल पर जो है सिचुएटेड रहता है। And each nephridia is bent vascular sac.
बेंट होता है, वेस्कुलर होता है यानी झुका हुआ रहता है, ठीक है, बेंट यानी झुका हुआ, और vascular sac having one horizontal limbs and vertical limbs. जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसको जो है दो लिम्स में डिवाइड होता है, एक हॉरिजेंटल लिम्ब और एक vertical limbs. The nephridia are segmentally arranged and each sac correspond to each primary gill bars and open by a nephridiopore, जो, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं नेफ्रिडियोपोर के थ्रू ओपन होता है। तो दोस्तों ये एक सेक लाइक स्ट्रक्चर है। सेक यहाँ पर देख सकते हैं थैले की तरह अंदर, अंदर की तरफ ये खाली होता है स्पेस की तरह, तो एक सेक लाइक स्ट्रक्चर्स होती है। A large number of elongated tubular flame cells or solenocytes open into a vesicles. The cells body give off of the give off a flagellum through the hollow stalk which help in the eliminating of waste product. देखेंगे दोस्तों ये जो है सोलेनोसाइट्स यानी कि इसमें फ्लेम सेल्स प्रेजेंट होती हैं, उसी के बारे में लिखा गया है। A large number of elongated, लगभग दोस्तों 900 तक सोलेनोसाइट्स एक नेफ्रिडिया पर पाए जाते हैं। एक कंप्लीट नेफ्रिडियो पर जो है प्रोटोनेफ्रिडिया पर नौ नाइन हंड्रेड तक सोलेनोसाइट्स पाई जाती हैं। एंड ये इलोंगेटेड ट्यूबुलर फ्लेम सेल्स और सोलेनोसाइट्स भी इसको कहा जाता है। And open into the vesicles, ये कहाँ पर ओपन होती हैं? वेसिकल्स के अंदर, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है, ये अंदर की तरफ यहाँ पर ओपन होते हैं। The cells body give off a flagellum through the hollow stalk which help in the eliminating of waste product. Waste product को बाहर निकालने में हेल्प करता है, एलिमिनेटिंग करने में। So the excrete, excretion take place through the wall of solenocytes by diffusion and through the thin walls and the products pass down into the cavity of the vesicles through the tubular parts. तो दोस्तों ये प्रोटोनेफ्रिडिया जो है ये हेल्प करता है किस चीज़ में? एक्सक्रीशन में। अब हम देखने वाले हैं हैचेक नेफ्रिडियम, इसकी पोजीशन क्या है, स्ट्रक्चर क्या है, इसी के बेस पर आपको डिफाइन करना होता है और इसी तरह का आपको एक डायग्राम देना पड़ता है। तो सबसे पहले आप इसको फटाफट नोट कीजिए। ये दोस्तों डिफाइन करते हैं एम्फियोक्सिस की बची हुई स्ट्रक्चर्स को। नंबर सेकंड आप हेडिंग डालेंगे nephridium of Hatchex. Beside the nephridia, nephridia के बिसाइड में एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स, एक ट्यूब जैसे स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होती है जिसको हम बोलते हैं nephridium of Hatchex is regarded to be the excretory in function. Hatchex ने बताया कि ये जो है एक्सक्रीशन में फंक्शन करती हैं और ये कहाँ से अराइज होती हैं? It arise from the mouth, ये जो माउथ का जो ऑरल हुड होता है या बक्कल कैविटी होती है वहाँ से अराइज होती है। एंड प्रोसीड फॉरवर्ड, और ये फॉरवर्ड प्रोसीड करती हैं to be the right side of the notochord, notochord के राइट साइड में। And it is ectodermal derivative and gets blood supply from the dorsal aorta. Blood from the nephridium of Hatchex is also return to the dorsal aorta, जैसे कि हमने ब्लड वेस्कुलर सिस्टम में ऑलरेडी इसको देख लिया था। तो इसमें आपको इसकी स्ट्रक्चर्स और थोड़ा सा फंक्शन के बेस पर आपको बताना है। नंबर थर्ड आप हेडिंग डालेंगे ब्राउन फनल्स। दोस्तों ये ब्राउन कलर की होती हैं। A pair of brown funnels are also claimed to play the excretory role. इनका भी एक्सक्रीटरी सिस्टम में एक रोल होता है, ये भी एक्सक्रीशन में पार्टिसिपेट करती है। And these are blind sac like bodies होती है at the anterior end of the atrium, atrium के एंटीरियर एंड में।
Allowed these are assigned to be the excretory structures by many workers, these are possibly receptor organ. ये जो है रिसेप्टर ऑर्गन्स की तरह भी वर्क करती हैं। नंबर फोर आप हेडिंग डाल लीजिए एट्रियल वाल। दोस्तों ये जो एट्रियल वाल होती है, ग्रुप ऑफ सेल्स जिसे हम रीनल पेपली भी बोलते हैं, in the atrial wall सब सर्व द excretory function. ये भी जो है एक्सक्रीटरी फंक्शन में रोल प्ले करते हैं। तो कभी-कभी आपसे रीनल पेपली डायरेक्टली पूछा जा सकता है और कभी-कभी आपसे एट्रियल वाल के बारे में, एट्रियल वाल ऑफ एम्फियोक्सिस, इसके बारे में इस तरह से भी क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। तो इसका जो एट्रियल वाल होता है उस पर रीनल पेपली होते हैं, ग्रुप ऑफ सेल्स होती है जो कि एक्सक्रीटरी फंक्शन करती हैं। तो ये था दोस्तों एक्सक्रीटरी सिस्टम ऑफ एम्फियोक्सिस, जिससे कि एम्फियोक्सिस अपनी बॉडी से वेस्ट मटेरियल को बाहर निकालता है। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। अगर आपको कोई भी कमेंट्स में, अगर आपको कोई भी डाउट्स हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, और अगर आपको और भी कोई टॉपिक्स चाहिए तो आप कमेंट में मेंशन कर सकते हैं, आप सुझाव दे सकते हैं कि सर आप इस वीडियो पर या फिर इस टॉपिक पर वीडियो बनाइए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपको इसी तरह की और भी वीडियोस चाहिए तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।